पता नहीं यहां पर हो क्या रहा है यहां कोई नहीं दिख रहा मुझे नहीं लगता कोई बचा होगा चलो चलती है यहां पर कोई है इसे कैसे पाहर निकालो तुम ठीक हो यह तो वह एरो की है यह यहां कैसे आई इह रोबोट है रीररो यहां यहां तो एक भी रोबोट नहीं है वो जरूर हालान को संभादने के लिए गए होंगे और वापस आते ही होंगे चलो यहां से बाहर चले रीरूरू तुमारे लिए कर्जें मेसिट है यह क्या है रीरूरू जवाब दो मैं हेड आफिस से बोल रहा हूँ सेना यहां मेक अठोबिय से निकल चुकी है कल शाम तक प्रिथ्वी पर पहुँच जाएगी क्या कहां कल शाम तक वो लोग तो बहुत चल्दी आ रहे है आप क्या होगा रीरूरू तुम जवाब क्यों नहीं दे रही तुम्हें एक काम स्वापा गया है रोबोट सेना को सुरक्षित प्रिथ्वी तक पहुचाना जवाब दो यह बात है अगर रीरूरू रोबोट सेना को गाइड नहीं करेगी तो मुझे लगता है दोस्तों फोडिस तक नहीं पहुच पहेंगे हमारे पास बस यहीं कोधा है किसी भी कीमत पर बिष्ज़ो रुको पता नहीं वो वहां पर क्या कर रही है जी, हमलें की पूरी तयारी हो चुकी तो इंतजार किस बात का प्रिफ़ी पर हमला करो रीरो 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 चूटो रीरो चूटो पता नहीं है किसका नाम ले रही है कौन है वहाँ पर नौ पिता शुक्रिया नौ पिता तुम इस जगे पर क्यों आई रीरो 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 ये कौन है शिजुका दोरेमोन तुम ठीक हो ना रीरो रीरो कहा है कहा है रीरो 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 अच्छा वो लड़की वो अंदर है तुम मेरे साथ आओ हाँ उससे क्या हुआ है ये तो एक रोबोट है दोरेमोन कहीं ये अंदर से तूट तो नहीं गई है ना इसे रोबोट सेना की प्रिच्वी तक आने में मदद करने थी अगर ये तूट गई होगी तो ऐसा नहीं कर पाएगी ये तो बहुत बुरा हुआ हाँ बहुत बुरा हुआ कितने दुख की बात है ये लोग तो हमारी प्रिच्वी पर हमला करना चाहते हैं हाँ ये तो है अगर हमने रिरूरू को ठीक कर दिया तो हम रोबोट सेना के बारे में जानकारी ले पाएंगे चलो हम इसे ठीक करते हैं हाँ हाँ इसे ठीक करते हैं मशीन फर्स्ट एट केट, मेरे इस क्याजट की मदद से ये ठीक तो हो जाएगी, लेकिन इसमें टाइम लगेगा, इससे काम बन जाएगा सब लोग कमरे से बहाँ जाओ, भले ही वो रोबोट है, पर हैसे लड़की ही सुनो, क्या तुम लड़की हो, तुम तो बहुत त्यारी हो देखो, तम इससे बात करो, मैं एक लड़का हूँ, प्यो इसे भी ले जाओ, लेकिन देखो तुम उसकी फिक्र मत करो, वो जल्दी ही, बिल्कुल ठीक हो जाएगी